नौश्कार दोस्तों स्वागत हाँ सबी लोगा एक बाब फिर हमारी प्लासिकल एक्योपरिश्य की ट्रीडिंग से जिसमें आज हम बात करने वाले हैं अपने पार्ट नंबर नावी का पॉइंट बनाया यह सीवी एंट पॉइंट हमारा है सेंटर में होता है अब इससे साथ कुन की दूरी पर यहां हमारा पॉइंट बनेगा सीवी 15 अभी हमारा बनेगा पॉइंट अब बात करते हैं कि इसके बेनेफिट्स क्या क्या है यानि कि अगर इस पॉइंट से का यहीं से पूर्ब क्षम से तो सबसे पहला अगर कीजक魔 रहता हो डर्जादा रहता हो कोई ज़्यादा खड़ बात कढ़न कोई उससे भी डर जाए कोई धुमका दे ड्रा दे उससे जिल्दी डर जाए तो इस तरह कि फियर की जो भावना होती है वो सारी इसमें ठीक होती है नमर दो चिंतित रहना किसी भी चोटी से छोटी बड़ी शाह में इनसा चिंतावे रहने लगए उसका स्वरूशन निकालने के वज़ाए उस फे ही में स्वर चिंतря में लगहीं तो उसके मोगया हें और लग्तिकन हो तो उस कंडिशन में भी आप इस पॉइंट से ट्रीटमेंट कर सकते हैं अभी आपके तीन ऐसे बेनेफिट्स हो गए जो अपने आप में बहुत गंभीर हैं फियर यानि की डर चिंतित रहना और एंजाइटी इस तरह की सभी प्रॉब्लम से आप जुटकारा पाने के लिए र इस पॉइंट को आप अपने जैसे हाथ के थमसे पीशेंट को सीधा लेटाएंगे केरफुली पीशेंट को बताएंगे हम इस तरह से आपका पॉइंट दमाएंगे कोई डरने वाले बात नहीं है पीशेंट रिलेक्स होगा सीधा नेटेगा फिर आपको हरा देगन स्वरी इस पॉइंट को आपको 15-20 से के लिए प्रेस करना है अब इस पॉइंट को आप चाहों तो दिन में रिपीट भी कर सकते हो गंटे-दूगंटे में या फिर एक भार भी इस पॉइंट को दबा सकते हैं अपनी कंडिशन के इस तरह से आप इस पॉइंट को एक्टिविट कर झालय करी